हेलो क्राइंस मैं जेदिप स्वागत करता हूँ हमारी चैनल में तो चलो शुरू करते हमारी आज की वीडियो लेकिन अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाके सब्सक्राइब करूँ आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ के से पहले हमें एक और फाल डाउनलोड करनी है जिसका नाम हैbeitsyour मिस्व इस पर आपको क्लिक करना है और मिस्व में जाना ऐढ़ना है यहाँ पर आपको ऐशीयार देखने को मिलेगा उसमें आपको डाउनलोड पर जाना है सिंपल ले करने पर आप इस पेज पर चले आओगे तो इस पेज में आपके हम हमें इस MSYS2 पर सिंगल बार क्लिक करना है इसे क्लिक करते ही हम यहाँ पर पहुच जाएंगे यहाँ पर लिखा है इंस्ट लेशन गीठ हब अपर अम को खिलिक करना है किलिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक लिंक दी जाएगी यह लिंक Daound-led-team installer MNGW Daound-lood करने के लिए यह Link है इस पर यह सी क्लिक करते ही यहाँ पर आपकाई दाwn-load शूरू हो जाएगा मिले पास अल्रेडी स्呢 download है तो मैं बार-बार डाउन्लोड करना नहीं चालते हूँ इसके बार हमें एक vlast प्रूर्स कोड विजोस्ट न स्ट Оड डाउन्लोड करना है इसमें डाउनलोड करने के यह और ओफिशल एपसाइड है विजोस्ट्टीव कोड डाउनलोड करना है इस पर आप क्लिक करना है और यहाँ से डाउनौड करने का है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका डाउनौड होना शुरू हो जाएगा, यह सकते हैं टो मेरे डाउनौड नहीं करूंगा, इसको ऐसे कैंसल करूंगा, दोनों है download होने के बाद आपको सही तरिके से install करना है install करना है फिर उसमें visual studio code है वहाँ पर click करना है visual studio में आने के बाद आपको कुछ ऐसा व्यूस दिखने को मिलेगा उसमें आपको यहाँ पर extensions को जाना है और simply यहाँ पर सर्च करना है C C C++ ऐसे सर्च करने के बाद यहाँ Microsoft द्वारा दी गई है यह लिंक को आपको install करना है install करने के बाद आपको यहाँ पर एक दूसरी दूसरी लिंक लिखने के लिए उसका नाम है code runner code runner एक code runner है जोन हन के नाम से इसको इंस्टोल करना है मैंने आपको इंस्टोल करना है simply और अपना व्यूजय स्टूडियो कोड है उसको सिंपल इस्टाट करने का है आपको जाना है अपनी पर अपने जो लिखाऊगा हो यहाँ पर पर जाकर यहाँ पर पर यहाँ पर से जाकर यहाँ पर WordPress as यहाँ पर आपको लेखना है c c++ programming एंटर करना है यहाँ पर देख सकते हो आप c++ programming आ चुका है तो यहाँ पर यहाँ आपको new file बनानी है यहाँ पर आपको जिस नम से यहाँ पर देख सकते हो आप हो गया है अभी मैं क्या करूंगा एक simple program लोगा उसको रण करके आपको दिखाऊंगा यह रहा मेरा simple program जिसमें यह मैंने अभी comment आउट किया है तो अभी मेरा है include hashtag include stdio.h internet और यहाँ पर print app hello world मैं hello world प्रिंक करवाना चाता हो तो यह आप यहाँ से run कर सकते हो या अल्टर करके भी आप रन कर सकते हो और सिंपल यहाँ पर राइट क्लिक करके रन कोड भी कर सकते हो तो देखो यह रन कोड करते ही यहाँ आप देख सकते हो आउटपुट नहीं आ रहा है अगर यह से आपको आउटपुट नहीं आ रहा है तो आप सिंपल ही क्या करना यहाँ पर जाके setting है उसमें setting में जाना और setting में जाके setting और इसपे extensions extension में जाके आपको run को code configuration में जाना है और यहाँ पर simply आपको डूनना है run in terminal ऐसे click करते ही वो हो जाएंगा फिर से इसको control करना है फिर इससे settings को close कर देना है और test में आखके फिर से आपको run करना है देखो यहाँ पर हो गया hello world hello world print हो जाएगा देखो हो गया ना hello world print अभी मैं क्या करता हूँ इसको हटा देता हूँ और आपको दिखा देता हूँ simply क्या हो था है कि जब आपको को यह value user से एंटर करना चाहते हो तो वह output में रन नहीं होता है इसलिए हमको टर्मिनल ने करना पड़ता है इसलिए मैंने आपको पहले से बता दिया कि टर्मिनल में कैसे करते हैं तो इसको वर्ट को डिलेट कर देता हूँ फर से अभी रन करता हूँ थेखो यहाँ पर फिर से मेरे पास माग रहा है तो में ऑगहार ट्राण और अंटर करूंगा तो देख सकते हूँ अग्स्टन कर के प्रेंट होंगा तो आज के लिए इतना ही आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो म तब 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 कले, बाइब बाइ